सब्सक्राइब कीजिए द परफेक्ट क्लासेस चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
स्टूडेंट द परफेक्ट क्लासेस में आप सभी का स्वागत है। Directorate of education GNCT of Delhi की वर्कशीट नंबर 23 डिस्कस कर रहे हैं। बच्चों CLASS 6 की वर्कशीट है, सब्जेक्ट है सोशल साइंस, 18 DECEMBER 2020 की वर्कशीट है। नेम ऑफ स्टूडेंट लिख लेंगे, नेम ऑफ क्लास टीचर लिख लेंगे। चैप्टर 7 स्टार्ट कर रहे हैं आज की वर्कशीट में, ठीक है। न्यू क्वेश्चन एंड आइडियाज़, नए प्रश्न नए विचार के बारे में पढ़ेंगे। मोनेस्ट्रीज जिन्हें विहार्स भी कहते हैं हम। तो स्टार्ट करते हैं बच्चे worksheet. Both Jain and Buddhist monks use to go from place to place throughout the year teaching people. Jain तथा बौद्ध भिक्षु एक स्थान से दूसरे स्थान पूरे साल घूमते हुए उपदेश दिया करते थे। But during rainy season it was very difficult to travel, so they stayed in one place. लेकिन जो बारिश का मौसम होता था उसमें जब यात्रा करना कठिन हो जाता था तो वे एक ही स्थान पर रुक जाया करते थे। Initially these places use to be temporary shelters but more permanent shelters were built later and thus monasteries were built. तो शुरू में तो उनके जो, अ, निवास स्थान थे वो कैसे थे, अ, टेम्परेरी थे, अस्थायी हुआ करते थे। लेकिन बाद में, अ, ये जो, अ, मोंक और नन्स होते हैं इनके लिए ये जो स्थायी निवास बनाए गए, जो कि परमानेंट हाउस बनाए गए, उन्हें ये विहार कहा जाता है। ठीक है बच्चों, these were known as vihars, monasteries भी बोलते हैं इन्हें। ठीक है, the earliest vihars were made of wood and then of brick. Some were even in caves that were dug out in hills, especially in western India. शुरू में तो ये विहार लकड़ी के बनाए जाते थे, बाद में ईंटों का प्रयोग किया जाने लगा। पश्चिमी भारत में विशेषकर कुछ विहार पहाड़ियों को खोदकर बनाए गए। Very often the land on which the vihar was built was donated by a rich merchant or a landowner or the king. The local people came with the gifts of food, clothing and medicine for the monk and nun. In return, they taught the people. अक्सर क्या होता था कि किसी धनी व्यापारी, ठीक है, जो रिच मर्चेंट होते थे, या फिर जो, अ, भूस्वामी होते थे, या फिर राजा जो होते थे, वो उनके द्वारा दान में दी गई भूमि पर विहार का निर्माण होता था। और जो स्थानीय व्यक्ति होते थे, लोकल पीपल, वो भिक्खु भिक्खुणियों के लिए, मतलब इन मोंक्स और नन के लिए क्या लाते थे, भोजन, वस्त्र तथा दवाइयाँ लेकर आते थे, जिसके बदले में ये लोग उन्हें शिक्षा दिया करते थे, ये मोंक्स और नन जो होते हैं। ठीक है बच्चों, देखिए यहाँ पर कार्ले केव दिखाई हुई है महाराष्ट्र की।
A vihar where monk and nuns lived and meditated. ये एक विहार है जहाँ पर भिक्खु भिक्खुणी जो होते हैं मॉन्क्स एंड नन वो रहकर यहाँ ध्यान किया करते थे। अब क्वेश्चन आंसर देख लेते हैं। क्वेश्चन वन है what were the vihars vihars क्या है? ठीक है तो इसका आंसर आप लिखेंगे permanent residences were built for monk and monks and nuns are called vihar. जो मॉन्क्स बोलते हैं भिक्खु को, जो भिक्खु बोलते बोले जाते थे उस टाइम पर, नन्स भिक्खुणी जो होती थी उनके लिए परमानेंट रेजिडेंस बनाए गए, मतलब स्थानीय निवास बनाए गए, उन्हें विहार कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर टू है how were the vihar build how were the vihar build vihar का निर्माण कैसे होता था? तो इसका आंसर आप यहाँ से लिखेंगे द अर्लीस्ट, ठीक है, यहाँ से लिखेंगे the earliest vihar were made of wood and then of brick, some were even in caves that were dug out in hills, specially in western India. शुरू में तो ये विहार लकड़ी के बनाए गए, बाद में इनके निर्माण में ईंटों का प्रयोग होने लगा और पश्चिम भारत में विशेषकर कुछ विहार पहाड़ियों को खोदकर बनाए गए। ठीक है, अब क्वेश्चन नंबर थ्री है बच्चों, who helped in building the vihars. Vihar के निर्माण में कौन सहायता करते थे? तो देखिए आप यहाँ से लिखेंगे आंसर, वेरी ऑफन अक्सर the land on which the vihar was built, जो विहार बने होते थे वो डोनेट किए जाते थे, दान में दिए जाते थे, किसके द्वारा? बाय रिच मर्चेंट, जो रिच अमीर व्यापारी होते थे, या फिर भूस्वामी होते थे लैंड ओनर, या फिर राजा जो होते थे, ठीक है, इनकी सहायता से बने। तो ये आप आंसर में लिख देंगे, बस इतना ही आंसर थ्री। अब क्वेश्चन नंबर थ्री हो गया, अब एक्टिविटी देख लीजिए। Find out the names of important ancient vihars of India with the help of your your family members and teachers. अपने जो परिवार के लोग हैं और जो अपने टीचर्स हैं आपके, उनकी सहायता से आपको बोला गया है कि प्रमुख प्राचीन विहारों के नाम पता कीजिए। तो देखिए इसका आंसर आप ये लिख लेंगे, एक्टिविटी, ये एक्टिविटी का आंसर है, ठीक है। क्या लिखेंगे बच्चों इसमें? आप इसमें लिख लेंगे जुन्नार विहार, कोंकड़े विहार, कान्हेरी विहार, ठीक है, ये फेमस है विहार, आप इनके नाम लिख लेंगे तो आपकी वर्कशीट सॉल्व हो गई। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching.